Good morning student. After a lot of math exercise, we do something new today. Yes student, I have some maths puzzle. आप देख सकते हैं स्टूडेंट, आज मैं आपको कुछ Maths Puzzle के बारे में बताऊंगी। बट स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में मैं इन किसी भी पज़ल का आंसर आपको नहीं बताऊंगी। आपको ये खुद से सोचना है और करना है। और हाँ, आपको पज़ल को सॉल्व करते वक्त अपने पेरेंट्स या घर में किसी भी बड़े की हेल्प नहीं लेनी है। आप इसे खुद सोचोगे और खुद करोगे। तो स्टूडेंट, सबसे पहला पज़ल देखते हैं यहाँ पे। 22 plus 4 is equal to 24. 13 plus 6 is equal to 16. 80 plus 2 is equal to 82. 67 plus 9 is equal to what? अब आपको यहाँ पे सोचना है स्टूडेंट कि हमने 22 प्लस 4 किया तो 24 कैसे आया, हमने क्या कौन सी ट्रिक यूज़ की कि यहाँ पे 24 आ गया। इसी तरह स्टूडेंट आपको सोचना है कि 13 प्लस 6 हुआ तो 16 कैसे आया। आपको इन सारे नंबर को सोचना है और उसके बाद आपको सोचना है कि 67 में प्लस 9 करेंगे तो हमारा क्या आएगा। ठीक है स्टूडेंट, अब हम देखते हैं अपने सेकंड पज़ल को। स्टूडेंट आप देख सकते हैं एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में मैंने 3 रो में कुछ नंबर को लिख रखा है। 4 8 16, 5 10 20, 6 12 और हमारा लास्ट जो आप देख सकते हैं क्वेश्चन मार्क है लास्ट बॉक्स में स्टूडेंट। तो आपको यहाँ पे सोचना है इस क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। तो स्टूडेंट आप यहाँ पे फ्री हो, आप एडिशन करो, सब्ट्रैक्शन करो, डिवीज़न करो, आप कुछ भी करो, बट आप आंसर फाइंड करो यहाँ पे। तो स्टूडेंट इसे भी आपको सोचना है। यह हमारा थर्ड पजल है student. 1 plus 4 equal to 5, 2 plus 5 equal to 12 and 3 plus 6 equal to 21, 8 plus 11 equal to, अब आपको ये सर्च करना है स्टूडेंट। हाँ स्टूडेंट, यहाँ पे देखिए 1 में हमने 4 ऐड किया तो, तो 5 आ गया, बट 2 में हमने 5 ऐड किया तो 12, ये कैसे आया? यहाँ पे कौन सी ट्रिक यूज़ हुई जिससे यहाँ पे 12 नंबर हमें फाइंड हुआ। इसी तरह आपको सोचना है स्टूडेंट 3 प्लस 6 21 कैसे हो गया, आपको सोचना है। और स्टूडेंट यहाँ पे आपको 8 प्लस 11 का आंसर फाइंड करना है।
Student O N E one equal to three hundred fourteen, T W O two equal to three hundred twenty five, T H R double E three equal to five hundred thirty eight and four equal to four hundred forty eight. इसी तरह स्टूडेंट आपको सोचना है कि नंबर सिक्स का नंबर क्या होगा। पहले स्टूडेंट आप वन नंबर फाइंड करेंगे कि यहाँ पे वन नंबर पे थ्री हंड्रेड फोर्टीन कैसे आया, हमने क्या किया क्या किया कि यहाँ पे थ्री हंड्रेड फोर्टीन आ गया। इसी तरह आपको सोचना है कि टू नंबर पे थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव कैसे आया। अगर आप इन सब नंबर को सोच लेंगे तो आप खुद फाइंड कर सकते हैं कि सिक्स नंबर पे नंबर हमारा क्या होगा। हमारा लास्ट पजल है student one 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 equal to R, two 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 equal to T and three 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 equal to E, four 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 equal to N and five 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 equal to क्या होगा। अब आपको सोचना है स्टूडेंट कि वन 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 का मतलब आर कहाँ से हुआ, हमने कौन सी ट्रिक यूज़ की, यहाँ वन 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 का मतलब क्या हो गया, आर हो गया, और टू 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 का मतलब क्या हो गया यहाँ पे टी। इसी तरह आपको यहाँ पे और सारे नंबर को सर्च करना है और ख़ुद से स्टूडेंट आपको ये करना है। आपको मैं इसके आंसर अभी नहीं बताऊंगी, अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ओके स्टूडेंट, आप इसे खुद से ट्राई करिए without help. Thank you student.